Shahrukh Khan और दीपिका पादुकोण की फिल्म पठान को लेकर हर तरफ हो हल्ला हो रहा है। महज चार दिन बाद ही पठान सिनेमा घरों में दस्तक देने वाली है। इसी बीच एक खबर ये सामने निकल कर आ रही है कि Shahrukh Khan ने पठान को Big Boss 16 और द कपिल शर्मा शो में प्रमोट करने से साफ इनकार कर दिया है। बताया जा रहा है कि इन शोज में फिल्म को प्रमोट करने की बजाय Shahrukh Khan ऑडियंस के बीच जाकर डायरेक्ट फिल्म का प्रमोशन करेंगे। Shahrukh Khan को लेकर ऐसा दावा किया जा रहा है कि शाहरुख Big Boss 16 में नहीं जा रहे हैं। ऐसा भी बताया जा रहा है कि उन्होंने द कपिल शर्मा शो पर भी जाने का ऑफर ठुकरा दिया है। फिल्म की एडवांस बुकिंग की बात करें तो पठान की एडवांस बुकिंग आज यानी 20 जनवरी से शुरू होनी थी, लेकिन इसे एक दिन पहले ही यानी 19 जनवरी से शुरू कर दिया। इस फिल्म की टिकटें ताबड़तोड़ बिक रही है। ऐसा भी अनुमान है कि फिल्म धमाकेदार ओपनिंग करने वाली है। ऐसा भी कहा जा रहा है कि Shahrukh Khan के करियर की अब तक की दूसरी बड़ी ओपनिंग करने वाली फिल्म साबित हो सकती है। बताया जा रहा है कि पहले दिन फिल्म का कलेक्शन उनचालीस करोड़ से लेकर इकतालीस करोड़ रुपए तक जा सकता है। इस फिल्म में आपको दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम भी लीड रोल में दिख सकते हैं और ये फिल्म 25 जनवरी को सिनेमा घरों में रिलीज हो रही है। आप पठान के लिए कितना एक्साइटेड है और क्या आप इस फिल्म को देखने जाएंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें InKhabar.